हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए MAA DURGA के चरणों में शीश नवाते हुए आज हम ये देखते हैं कि आज के दिन के लिए आपको क्या ब्लेसिंग मिल रही है और किस तरह से आप आगे बढ़ते जाएं, इस तरह की ब्लेसिंग आपको मिलती जाए। देखें कि क्या मिल रही है। मेरे पास कुछ कार्ड्स हैं। आज के दिन ईश्वर आपको क्या आशीर्वाद दे रहे हैं, MAA DURGA, माँ भवानी आपके लिए क्या लेकर आई हैं। The first card is a blessing to lift sadness. Sadness को दूर करने की ब्लेसिंग मिल रही है आपको। मैं यहाँ रख देती हूँ। Second card is a blessing of the air. हवा, ऑक्सीजन, हवा भरपूर मिले आपको, ईश्वर करे। और आज के टाइम में इसकी सबसे सख्त ज़रूरत सभी को है, हर इंसान को है, हर प्राणी को है। तो ईश्वर क्या कहते हैं आपको? A blessing to lift sadness, इस कार्ड की ब्लेसिंग आपके लिए मिल रही है कि आपको उदासी दूर करने की ब्लेसिंग मिल रही है, साथ ही उससे सीख सीखने की ब्लेसिंग मिल रही है, बुद्धिमानी से काम लेने की प्रेरणा मिल रही है आपको कि आप बुद्धिमानी से काम कर सकें। उदासी एक अजीब सा मित्र है, जीवन में निराशा की धुंध फैलाई देता है, ग्रोथ रोक देती है, अंदर की आग को ठंडी कर देती है। क्या उदासी, सैडनेस, लगता है खुशी हमारे हाथ से चली गई, पर फिर भी यही उदासी, यही दुख, यही कष्ट अपार संभावनाएं लेकर आता है। तो जब भी उदासी आए तो उसको दूर करने की आपको ब्लेसिंग मिल रही है, पर इससे सीखना ज़रूर है। आपके दिल में खुशियों के फूल खिल रहे हैं, ये जानना ज़रूरी है। आपके चेहरे पर फिर से मुस्कान आ रही है, खुशी से आपकी आंखें चमक रही हैं, ये आपको विश्वास करना ही होगा। MAA DURGA आपको ये ब्लेसिंग दे रही है, ये आपको विश्वास करना ही होगा। आपके पैर खुशी से थिरक रहे हैं। आपने उदासी से जो भी अनुभव लिया है, अपनी सैडनेस से, अपने जीवन के संघर्षों से, उसका इस्तेमाल करते हुए आप खूब राइज करें। और सैडनेस ने जो ध्यान आपको दिए हैं, मतलब कि जो भी घाव आपको दिए हैं, ध्यान मतलब कि जिस ध्यान में आप थे कि मैं क्या हूँ, कौन हूँ, एक तरह से आपको सैडनेस में धकेल दिया इस उदासी ने, आपकी लाइफ के झंझावतों ने, वो जल्द ही वो घाव भर जाए। आपका सबसे रीयूनियन हो, जिससे भी आप चाहते हो उससे आपका रीयूनियन हो, और फिर से आप अपनी कंपनी को एंजॉय कर सकें और आप अपने एक्सपीरियंस को शेयर करने में आपको सेटिस्फैक्शन मिले, संतावना, सांत्वना मिले।
अपने दुख से घृणा ना करें, जो भी दुख है ये ना सोचें कि मेरे पास ही इतना दुख क्यों। आपको चमकाया जा रहा है ईश्वर की तरफ से। ब्लेसिंग को एक्सेप्ट करें, ये समझ लें कि इसी से ही आप हायर सेल्फ में आए हैं। आपको आपका अपना पता चला है कि यदि आप गर्त में गए हैं तो ऊपर भी तो उठे हैं। दुख दोबारा आए तो आप डरने वाले नहीं हैं, क्योंकि कुछ भी परमानेंट नहीं है। बार बार मैं कहती हूँ, कुछ भी परमानेंट नहीं है यहाँ पर। कभी दुख है तो फिर सुख है, सुख है तो हमेशा नहीं रहेगा, वो भी दुख में कहीं ना कहीं फिर से दुख आएगा। दुख आएगा तो फिर दूसरी बार आप डरेंगे नहीं। आपको दुख में टाइम को बैलेंस करना आ गया है। सैडनेस आ रही है, जब सुबह आप उठेंगे तो अपने आप को हल्का महसूस करेंगे। ये सैडनेस आपके यहाँ से जा रही है, आ नहीं रही, अब जा रही है। ठीक है। अब ब्लेसिंग ऑफ द एयर, आपको नंबर टू की ब्लेसिंग मिल रही है, मतलब कि यूनिटी। नंबर टू भी यूनिटी है और नंबर थर्टी भी ये बता रहा है कि ट्रिनिटी का साइन है कि जोड़ रहा है कहीं ना कहीं किसी ना किसी से, दिव्यता से जोड़ रहा है। तो ये कार्ड ब्लेसिंग है, ये वाला कार्ड है ब्लेसिंग ऑफ द एयर. ये कार्ड आपके लिए ब्लेसिंग है कि प्रेरणा है कि नए विचार, नई सुहानी यादें, क्लियर थॉट्स और नए तरह के पर्पसफुल मेमोरीज आपके लिए आपके सामने हों। आपके थॉट्स एंड वर्ड्स में हारमोनी बनी रहे, आपकी समझ विकसित हो, आपका मन क्लियर हो और ओपन रहे, जिसमें नए नए विचारों का जन्म हो। नए नए विचार आना ही ज़रूरी है, क्योंकि अच्छे विचार, नए विचार होंगे तभी आपका उसमें कैरेक्टर बनता है और वही कैरेक्टर आपके डेस्टिनी को राह दिखाता है। तो आपके लिए एनरिचिंग नॉलेज, ट्रस्टवर्दी इंफॉर्मेशन और ट्रू वर्ड्स का आशीर्वाद ही यही है MAA DURGA का आज के लिए कि आपकी मेमोरीज़ को आपके काम में मदद मिले, फॉरगॉटन ड्रीम्स को जगाने में मदद मिले, आपको विंड्स ऑफ चेंज रास्ता दिखाने में मदद कर रही है। विंड्स ऑफ चेंज, हवा, जब भी हवा आती है तो कितनी तरह के तूफान भी लेकर आती है, सुनामी भी लेकर आती है। बहुत हवा क्या है, तूफान भी लाती है और एक ठंडी हवा का झोंका जिससे हम रोमांटिक भी हो जाते हैं, एक वो तरह की चीज़ भी लाती है। और एयर क्या है, ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन हमें मिलना बहुत ज़रूरी है। तो नेचर में रहना बहुत ज़रूरी है। नेचर को हम अगर देखेंगे नहीं, नज़रअंदाज करेंगे तो फिर कुछ नहीं मिलने वाला है। तो आप सभी बर्डन से मुक्त हो जाएं। आज के लिए यही ब्लेसिंग मिल रही है। आप इंस्पायर्ड रहें, रिफ्रेश्ड रहें, लव्ड वन को प्यार करें और सुख से समृद्धि से भर जाएं। जब आप एक्सहेल करें तो सभी टेंशन, बर्डन, नेगेटिविटी ये सब कुछ बाहर निकाल दें। ठीक है। उड़ने से पहले आपके पंख खूब ग्रो करें और मजबूत हो जाएं। हवा आपको खुशबू लेकर आए, संगीत लेकर आए, फ्रीडम से सराबोर कर दे। आप अच्छाई और सच्चाई और प्योरिटी से भर जाएं। हवा आपकी हर सांस को आज यही ब्लेसिंग दे रही है। आप खूब इनहेल एक्सहेल करें, प्राणायाम करें, योगा करें, मेडिटेशन करें। ईश्वर आपके साथ है, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जय MAA DURGA, जय माँ काली। नमस्कार।